हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी मस्त होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आप लोगों को KWN versus TVS की dream11 prediction मिलने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले वीडियो को लास्ट तक बने रहना, ताकि जितना कुछ आप सभी को कवर करवाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, जो चीज़ जो चीज़ बताने वाला हूँ वो सब चीज़ आप लोग समझ सको और कैसे टीम को लेना है, क्या क्या किस किस प्लेयर को मैं रख रहा हूँ अपना टीम में, वो सभी कुछ जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना पड़ेगा। तो भाई वीडियो को एंड तक देख लेना। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप में से कोई भी भाई हमारे इस चैनल पर पहली बार आया है तो भाई प्लीज़ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल वाले नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दें, ताकि जो हमारी अगली प्रिडिक्शन की वीडियो बनेगा उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में चले जाए और आप लोग उस वीडियो को भी देखकर कुछ अच्छी टीम बनाकर प्रॉफिट कमा सके। क्योंकि आज आप लोगों को dream11 prediction की ज़रूरत पड़ी है तो कल भी पड़ सकती है और आपका जब तक मन रहेगा टीम बनाने का तब तक पड़ सकती है। इसीलिए बार बार आपको यूट्यूब पर जाके सर्च ना मारना पड़े, इसीलिए भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इसी चैनल के द्वारा आप लोग को मैं जिस तरीके की भी टीम बनाऊंगा, जिस तरीके के प्रिडिक्शन बनाऊंगा, आप लोग को उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में चल जाएगा। अब आपका मन है देखना है तो देखो, नहीं देखना है तो मत देखो, उससे कोई मतलब नहीं है वैसे, और आपका एक रुपया इसमें लगने वाला नहीं है। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब दोस्तों यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें मालूम करना है कि दोनों ही टीम कैसा परफॉर्मेंस करते हुए यहाँ पर पहुँची है, क्या परफॉर्मेंस रहा है पिछला कुछ मुकाबलों में। देखिए यहाँ पर KWN की बात कर लें सबसे पहले, तो यहाँ पर एक मैच को लॉस किया, यहाँ पर एक मैच डाई हुआ है, ठीक है, और बाकी तीन मैच विन किया है। तो यहाँ पर कुछ ख़राब कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा। TVS की बात कर लें तो तीन मैच इन्होंने भी विन किया, एक मैच को लॉस, और यहाँ पर एक मैच टाई मान लीजिए बारिश की वजह से बंद हो गई थी। अब दोस्तों दोनों ही टीम जो है आपस में काफ़ी अच्छे अपने अपने जगह पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके पहुंची है, और दोनों ही टीम जो है तीन तीन बार अपना अपना विनिंग्स पॉइंट जो है रखी है और एक एक मैच लॉस किया है। तो दोनों ही का जो परफॉर्मेंस है बराबर का है, तो कोई ज़्यादा का डिफरेंस है नहीं। तो आज का मैच कौन जीतने वाला है, सबसे पहले आप लोगों का एक सवाल रहेगा कि आज का मैच कौन जीतने वाला है। अगर आपके पास टाइम है तो भाई कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखिए KWN और TVS के बीच में आज का ये मैच है। हम लोग यहाँ पर आपको उसकी प्रिडिक्शन दे रहे हैं। सबसे पहले हम लोग जान चुके हैं कि परफॉर्मेंस, अब उसके बाद जानेंगे जो हमारा पिच रिपोर्ट क्या रहेगा। पिच रिपोर्ट यहाँ पर बैलेंस दिख रहा है, तो इस पिच पर बैट्समैन जो है ज़्यादा रन स्कोर करने में असमर्थ हो सकते हैं, ये अनुमान लगाया गया है, प्रिडिक्शन किया जा रहा है एनालिसिस के हिसाब से। तो मेरे हिसाब से 135 स्कोर यहाँ पर एवरेज बन जाता है। अगर विकेट कम गिरता है तो बढ़ भी सकता है, अगर विकेट ज़्यादा गिर जाती है, पाँच छः गिर जाती है, तो इससे भी कम बड़ा मतलब इससे भी कम स्कोर हो सकता है यहाँ पर। तो बैलेंस पिच पर आप लोग ज़्यादातर बैट्समैन और बॉलर्स की तरफ ज़रूर जाएंगे, ठीक है, और ऑलराउंडर प्लेयर एक या फिर दो रख सकते हैं। यहाँ पर दूसरी ओर से पेसर गेंदबाज इस पिच पर ज़्यादा विकेट लिए हैं स्पिनर्स के मुकाबले में। तो भाई स्पिनर्स को अगर आप लोग रखते हैं तो यहाँ पर रखना है कि नहीं रखना है वो हम लोग देखा जाए। सबसे पहले यहाँ पर टोटल विकेट की बात कर लें तो इकसठ लिए गए हैं, जिसमें से पेसर्स गेंदबाजों ने इकतालीस विकेट लिया है और दूसरे ही छोर से यहाँ पर स्पिनर गेंदबाजों ने बीस विकेट लिया है। तो भाई बीस और इक्कीस विकेट का ही डिफरेंस है। तो मेरे हिसाब से आप लोग स्पिनर्स को भी इस टीम के लिए रख सकते हैं, किसी भी तरह का दिक्कत होने वाला नहीं है। तो यहाँ पर पेसर, लेकिन हालांकि पेसर्स की तरफ आपको ज़्यादा फोकस करना है स्पिनर्स के मुकाबले में। जो स्पिनर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी अच्छे तगड़े खिलाड़ी हैं, काबिलियत है उनके अंदर, उन्हीं स्पिनर्स को अपने टीम के लिए रखने वाले हैं। बाकियों को हम ड्रॉप करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं हेड टू हेड, ये दोनों ही टीम आमने सामने कितनी बार लड़ी है और कौन सी टीम ज़्यादा बार विन करते हुए आगे चल रही है। देखिए, जो टीम का हाल ही परफॉर्मेंस अच्छा होगा और जो टीम आमने सामने में ज़्यादा बार जीती होगी, उस टीम से अगर हम लोग ज़्यादा प्लेयर्स को उठाते हैं तो हमें और हमारी फैंटेसी पॉइंट ज़्यादा होने के ज़्यादा चांस है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए, जो प्लेयर, जो टीम ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, उसके प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे होंगे तभी वो टीम आगे बढ़ रही है और आज उसकी टीम काफ़ी आगे बढ़ती जा रही है। तो जब प्लेयर अच्छे नहीं करेंगे तब टीम भी नीचे ही रहेगी और जब अच्छा प्लेयर करेंगे तो टीम भी आगे बढ़ती जाएगी। तो उसी तरीके से जिस टीम में ज़्यादा अच्छा प्लेयर कर रहा है, जो टीम आगे बढ़ रही है, उन्हीं टीम से हमें अपने प्लेयर को ज़्यादा सेलेक्ट करना है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब सबसे पहले यहाँ पर टोटल मैचेस खेले गए हैं चार कुल, जिसमें से KWN सिर्फ एक बार विन की है, जिसमें से TVS तीन बार जीतते हुए काफ़ी आगे चल रही है। तो मेरे हिसाब से आप लोगों को TVS के प्लेयर्स को अपनी टीम के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रखना बेहतर होगा KWN के मुकाबले में। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं टीम की। बाकी दिनों की तरह हमेशा ऑलराउंडर, बैट्समैन, विकेट कीपिंग और बॉलिंग, ये चार सेक्शन मिले हैं। इन्हीं में से हमें ग्यारह प्लेयर ऐसे लेने हैं जो कि हमें काफ़ी अच्छा पॉइंट के करीब ले जा सके। सबसे पहले मैं यहाँ पर एफ खलील की बात करना चाहूँगा, फैंटेसी पॉइंट की बात करूँगा, काफ़ी अच्छे हैं। एम हयात, ये दो प्लेयर मेरे को काफ़ी अच्छे लग रहे हैं बॉलिंग वाले सेक्शन से, मतलब विकेट कीपिंग वाले सेक्शन से। दोस्तों दोनों ही प्लेयर जो हैं KWN के प्लेयर हैं और KWN के प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं ये दोनों। और हाल ही फॉर्म की बात करें, हालांकि दोनों में से एक प्लेयर को ही रखेंगे, पर दोनों ही प्लेयर अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस करते हुए यहाँ पर आए हैं। फैंटेसी पॉइंट की बात करें खलील की, तो खलील जो है दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक मैच में फ्लॉप, दूसरे मैच में फ्लॉप, बाकी दो मैच काफ़ी अच्छा गुजरा है इनका। वैसे देखा जाए रिकॉर्ड्स के हिसाब तो अभी ये पहला मैच खेला जाने वाला है इस सीज़न में KWN का जो है TVS के बीच में। तो यहाँ पर देखिए TVS का मैच में हयात, एम हयात की बात कर लें, मौज़म हयात की, तो मेरे हिसाब से मौज़म हयात जो है उससे भी बेहतर यहाँ पर परफॉर्मेंस कर रहे हैं खलील के मुकाबले में। तो आप खलील को हटा के एम हयात की तरफ जा सकते हैं। पर यहाँ पर आप लोगों के लिए ऑप्शन है भाई, अगर आप लोग खलील को पसंद करते हो, अगर लगता है आप लोगों को तो रख सकते हैं, क्योंकि बाद में पछतावा करने से बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होता है। क्योंकि कुछ बंदे सोचते हैं कि भाई मैं इस प्लेयर को रख लिया रहता तो आज मैं dream11 का विनर होता। तो ये सोचना नहीं है, अगर आपके मन में ऐसा सवाल आता है तो आप लोग तुरंत से रख लीजिए, क्योंकि बाद में पछतावा बहुत होता है और पछतावा करने के अलावा कुछ भी नहीं बचता है, ठीक है। तो आप लोग को यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग चाहो तो एक को रख सकते हो।
या फिर आप लोग दो टीम बना लो, दो टीम अगर बनाते हो तो एक में भाई खलील को ट्राई करो, एक में हयात को ट्राई करो, ये भी बेस्ट ऑप्शन है। तो आपके ऊपर है सब कुछ। बैटिंग वाले सेक्शन की बात करें तो ऊपर के दो प्लेयर जो आपको दिख रहे होंगे अनअनाउंस है, अभी तक एक भी मैच मैचों में इनको मौका नहीं मिला है, तो इनकी तरफ आपको आँख उठाकर भी नहीं देखना है। नीचे की ओर आते हैं हम लोग, नीचे से हम लोग बैट्समैन की यहाँ पर स्टार्टिंग करेंगे। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को अपने टीम के लिए अज अजीउल्लाह खान की तरफ आपको ज़रूर ले जाना चाहूँगा, क्योंकि काफ़ी बड़े बैट्समैन हैं और काफ़ी बड़े हीटर्स हैं। दूसरी छोर से मैं आपको एल फैज़ल की तरफ ले जाना चाहूँगा। फैंटेसी पॉइंट की बात करें, अभी तक इनको सिर्फ दो मैचों में मौका मिला, जो कि डी यू डब्ल्यू में काफ़ी फ्लॉप हुए थे और अब अगले ही मैच में इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया, जो कि तेरह तारीख यानी कि काफ़ी अच्छा फैंटेसी पॉइंट स्कोर किया इन्होंने। तो यहाँ पर एल फैज़ल, ये दो बैट्समैन मेरे को काफ़ी पसंदीदा लगे और काफ़ी फैंटेसी पॉइंट में भी आगे चल रहे हैं, तो आप लोग इस इन दोनों को रख सकते हैं। ऊपर की ओर आइए, यहाँ पर वाई खान दिख रहे होंगे अपने टीम में, आप लोग ज़रूर रखेंगे यूसुफ खान को। यहाँ पर काफ़ी बड़ा प्लेयर है ये, देखिए इनका भी एक मैच काफ़ी ख़राब गुजरा, यहाँ पर आप लोग देखिए। उसके अगले ही मैच में इन्होंने वापसी किया और उसके अगले ही मैच में काफ़ी बड़ा वापसी किया, तो इस मैच में भी कुछ बड़ा करके दे सकते हैं। तो वाई खान, यूसुफ खान को भी अपने टीम में रखेंगे। दूसरी छोर से आपको यू खान, यू खान को भी अपने टीम से रखना ज़रूरी है। इनकी फैंटेसी पॉइंट की बात कर ले भाई, एक में सतहत्तर डी टी प्लेयर, दूसरे में एक सौ नौ, और यहाँ पर डी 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 के मुकाबले में इन्होंने फ्लॉप होते हुए दिखाई दिए थे। उसके अगले मैच में इनको मौका नहीं मिला, तो शायद अगर इस मैच को खेलते हैं तो आप लोग ज़रूर रखें, क्योंकि इनका एक मैच फ्लॉप जा चुका है, तो इनके ऊपर काफ़ी प्रेशर होगा। शायद इस मैच में काफ़ी बड़ा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं आप लोग को। तो अपने टीम में ये तीन, ये चार बैट्समैन आप लोग ज़रूर रखेंगे। सबसे पहले तो ऊपर का यहाँ पर देख लीजिए, स्क्रीनशॉट रख लीजिए, यू खान, यू वाई खान यहाँ पर और अजी अजीज़ुल्लाह खान यहाँ पर एल फैज़ल, ये बैट्समैन के सेक्शन के प्लेयर हमारे। ऑलराउंडर की तरफ आते हैं तो सबसे पहले जी मुनीर को मैं अपने टीम में रखना चाहूँगा। हालांकि इनका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा है और साथ ही साथ पेसर गेंदबाज हैं। इस पिच के ऊपर हम लोग को याद है कि अभी 40 विकेट पेसर्स गेंदबाजों ने, हमें अभी भी याद है कि 40 विकेट जो है, 40 विकेट पेसर गेंदबाजों ने निकाला है। तो यहाँ पर जी मुनीर का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है इस पिच के ऊपर और काफ़ी ज़्यादा विकेट लेते हुए भी दिखाई दे सकते हैं। एस मोहम्मद की बात कर ले तो फ्लॉप दिखते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। लुकमान को भी ड्रॉप कर लीजिए। यहाँ पर जे गनी को बिल्कुल भी नहीं रखना है। नदीम की तरफ आप लोग जा सकते हैं, पर ये स्पिनर गेंदबाज है तो इस पिच पर शायद ही परफॉर्मेंस कुछ खास हो। मेरे हिसाब से नीचे की ओर आइए और आप लोग कुरैशी की तरफ जा सकते हैं। कुरैशी की परफॉर्मेंस की बात करें और कुरैशी की फैंटेसी पॉइंट की तो काफ़ी अच्छा है। देखिए इन्होंने अभी तक एक मैच को ही खेला है और जिसमें एक सौ अड़तालीस यानी कि एक सौ अड़तालीस डी टी प्लेयर के तौर पर अकेले ही पॉइंट दिया था। तो मेरे हिसाब से काफ़ी बड़ा प्लेयर है और आप लोग को अपनी टीम में डी कुरैशी को ज़रूर से ज़रूर रखना चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये दो आप लोगों को ऑलराउंडर प्लेयर काफ़ी अच्छे हो सकते हैं।
बॉलिंग वाले सेक्शन की बात कर लें तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों के ऊपर में दिख रहे होंगे एस मलूक, इसको अपनी टीम में ज़रूर रखेंगे। फैंटेसी पॉइंट देख सकते हैं आप लोग, कुछ मैचों में फ्लॉप भी हुए हैं बट यहाँ पर बड़ा प्लेयर है और अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है इस मैच के अंदर, तो उसको रखेंगे। दूसरे छोर से इकबाल को, एक इकबाल जो कि पेसर गेंदबाज पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, नीचे को आएंगे और यहाँ पर आप लोग को दिख रहे होंगे बी इकबाल जो कि स्पिनर गेंदबाज है। तो हमने कहा था आप लोगों को स्पिनर भी इस पिच पर विकेट लेते हैं, तो अगर आप लोग चाहते हो तो इकबाल की तरफ भी जा सकते हैं या फिर चाहो तो आप लोग यहाँ पर ए सरफराज की तरफ भी जा सकते हैं। तो मेरे हिसाब से ए सरफराज आप बाकी स्पिनर्स के मुकाबले में ए सरफराज काफ़ी बड़ा स्पिनर है और काफ़ी कम मैचों में काफ़ी अच्छा स्कोर किया है, तो ये बैट बॉलर आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतर हो सकता है, बेहतरीन प्लेयर है। और यहाँ पर हम लोग तीन बॉलर को पहले ही रख चुके हैं, तो नीचे को आना है आप लोगों को, यहाँ पर पेसर गेंदबाज को देखना है। अगर कोई भी पेसर गेंदबाज आपको बढ़िया लगता है तो आप लोग उसको रख सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आप लोग को एम मंजू आप सभी के लिए बेस्ट हो सकते हैं। मंजूआ देखिए दोस्तों यहाँ पर दो तीन तीन मैच में यहाँ पर काफ़ी अच्छा स्कोर किया है इन्होंने, तो ये प्लेयर आप लोग अपनी टीम में रख सकते हैं। तो ये हमारे बॉलिंग सेक्शन के प्लेयर हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग। फिर नीचे के राउंड में यहाँ पर एक, तो ये हमारी टीम करीब बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसमें से भाई कुछ ना कुछ चेंज हो सकते हैं, पर ऐसा क्यों भाई चेंज क्यों करोगे? तो भाई इसमें से कुछ प्लेयर अनअनाउंस भी हो सकते हैं, या फिर देखिए कुछ मैचों में किसी खिलाड़ी को मौका नहीं मिला है, तो ऐसा हो सकता है मान लीजिए एस सलूक को एक एग्जाम्पल के तौर पर एस सलूक को बैठा दिया जाए या फिर एफ TVS के ए अहमद को खिला दिया जाए, तो यहाँ पर इसके जगह पर हमें जीरो पॉइंट मिलेगा। तो मैं ऐसा कभी नहीं चाहूँगा, इसीलिए आप लोग टेलीग्राम से जुड़िए, उसके ऊपर फाइनल टीम दी जाती है। ये तो मान लीजिए एक तौर पे फाइनल टीम ही है, अगर इसमें से कुछ भी चेंज होता है तो एक दो प्लेयर इधर उधर करके फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर दी जाएगी। टेलीग्राम को जुड़ने का तरीका क्या है भाई, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। और भाई इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इसी चैनल के द्वारा आप लोग को आगे भी लगातार प्रेडिक्शन पहुंचती रहेगी। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके अलावा टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो कैप्टन आप लोग को सबसे पहले तो अपने माइंड के हिसाब से आप लोग खुद से सोच लिए किसको बनाना है किसको नहीं। अगर आपको नहीं आ रहा है बनाने तो मेरे हिसाब से मेरे आपको मैं मतलब मैं आपको सजेशन करना चाहूँगा कि जेड मुनीर आप ले आप लोगों के लिए कैप्टन बेस्ट हो सकता है। वाइस कैप्टन के लिए अगर आप लोग चाहो तो वाइस कैप्टन आप लोग यू खान की तरफ या फिर अजीज़ अजीज़ुल्लाह खान की तरफ जा सकते हैं। तो ये मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन है। पर दोस्तों इसमें से कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं, पर अगर इसमें से कुछ भी चेंजेस होते हैं प्लेयर्स तो आप लोग को दूसरी टीम फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर दी जाएगी। तो भाई जल्दी से जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना और साथ ही साथ हमारे इस वीडियो से जाते जाते इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। आप लोगों से मुल-, दोबारा मुलाकात करेंगे न्यू प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।